नमस्कार दोस्तों, आज मैं बात करूंगा एक contactor को होल्ड कैसे किया जाए। ये मैनुअली ऑपरेट रहेगा, ठीक है, ऑटो में नहीं, ऑटो में दूसरा वीडियो में बनाएंगे। तो कंट्रोलिंग वायरिंग इसका कैसे किया जाएगा आज इसके बारे में बात करेंगे। इसके लिए एक एमसीबी लिया हूँ, एक N C push button, N O push button, एक contactor और चार टर्मिनल ब्लॉक लिया हूँ। तो चलिए इसको कैसे वायरिंग करते हैं इस बारे में जानते हैं। तो वीडियो को पूरा देखिएगा तभी ये समझ में आएगा, नहीं तो फिर आधा अधूरा देख के जाएगा तो समझ में नहीं आएगा। तो जैसे कि फेज इसमें दे दिया हूँ सिक्स एम्पियर का जो एमसीबी है, और न्यूट्रल को चारों को लूप करके कनेक्शन किया हूँ। इसका आउटपुट में तीन में जाएगा, आपका तीन बल्ब के लिए देंगे न्यूट्रल और एक contactor के लिए। contactor का न्यूट्रल जो है ए टू में कनेक्शन होगा। ए नीचे वाला दाहिना तरफ जो एन ओ लिखा हुआ है उसका नीचे में ए टू है, और बायां तरफ इधर एल वन का नीचे में एक पोर्ट है जो ए वन है, इसमें फेज कनेक्शन होगा, ये न्यूट्रल। तो न्यूट्रल को मैं यहाँ से एक कनेक्ट जम्पर दे के कनेक्शन कर देता हूँ। तो जैसे कि न्यूट्रल को कनेक्शन कर दिया ए टू में contactor का, ठीक है। अब क्या करना है, एमसीबी का जो आउटपुट है कंट्रोल के लिए देना है, ये एनसी पॉइंट कनेक्शन करना है। जैसे कि यहाँ पर एनसी दे दिया हूँ, ठीक है, एनसी पॉइंट देना है। अब यहाँ से एक जम्फर लेके हम लोग का एनओ पॉइंट में कनेक्शन होगा, ठीक है। इसका जो एनओ पॉइंट है इसमें कनेक्शन, यहाँ से आउटपुट देंगे ये एनओ में जाएगा, ठीक है। तो इसको कनेक्शन कर लेता हूँ। तो जैसे कि पुश बटन को आप एनसी में कनेक्शन किया, एन सिक्स का जो आउटपुट होके फिर एनओ पे कनेक्शन किया, ये एनओ पे कनेक्शन कर दिया, ठीक है। अब एनओ से आउटपुट होके आपका इसका जो एनओ का इनपुट है इसमें कनेक्शन करना है, इस पोर्ट में, ये एनओ पॉइंट है, ठीक है, एनओ पॉइंट में कनेक्शन कर देना है, ठीक है। और इसका जो आउटपुट है फिर आपका ये एनसी में कनेक्शन होगा, एनसी में, ठीक है, एनसी में या एनओ का इनपुट में दे देना है, ठीक है। तो इस तरह से मैं कनेक्शन कर देता हूँ। तो जैसे कि एनओ का आउटपुट जो है ये contactor का जो एनओ है इसमें कनेक्शन कर दिया और यहाँ से लूप करके ए वन में कनेक्शन कर दिया हूँ। तो एक बार देख लीजिए, जैसे कि यहाँ देख लीजिए ये एनओ पॉइंट है, ठीक है, contactor का ये एनओ पॉइंट है, एनओ पॉइंट में कनेक्शन कर दिया। फिर यहाँ से लूप दे के contactor का ए वन में कनेक्शन कर दिया, जहाँ का इसको ऑन करने के लिए फेज का आवश्यकता पड़ता है, तो यहाँ कनेक्शन कर दिया, ठीक है। तो जैसे कि इसमें अभी पावर दे दिया हूँ, तो ऑन करेंगे तो जैसे ऑन करता हूँ ऑफ हो जाता है। इसमें पावर जा रहा है तो इसको पुश करके रखेंगे तब ये ऑन रहेगा। तो इसको होल्ड करना है, तो होल्ड करने के लिए क्या करना होगा, तो जैसे हम लोग का जो ये एनओ पॉइंट है ये चालू होने से एनसी हो जाता है, तो यहाँ से जो आउटपुट आएगा ये इसका एनसी में पुश बटन का एनसी में कनेक्शन होगा। तो जैसे कि एनओ का जो आउटपुट है वहाँ से एक केबल हम लोग का ये एनसी में भी दे सकते हैं, इसका एनओ में भी दे सकते हैं। तो वहीं एनओ पे कनेक्शन किया हूँ। तो जैसे एनओ की आउटपुट जो है ये एनओ का इनपुट में दे दिया हूँ, जो एनसी से आउटपुट जा रहा है एनओ में उसमें कनेक्शन कर दिया। एनसी में भी आप दे सकते दे सकते हैं, ठीक है, उसमें भी कनेक्शन कर दे सकते हैं, क्योंकि एक ही केबल है, ठीक है। जैसे ये केबल है, ये देख लीजिए, यहाँ से इसको कनेक्शन किया है तो यहाँ से भी देखिए ले जाएंगे तो कोई दिक्कत नहीं। तब इसका मैं पावर कंट्रोल पावर ऑफ कर ऑन कर देता हूँ, उसके बाद चालू करता हूँ। तो जैसे ऑन कर दिया हूँ, अब मैं चालू करता हूँ। हाँ, जैसे ऑन हो गया, अब ऑफ करते हैं, ऑफ ऑफ। अब इसका मैं पावर सप्लाई जो थ्री फेज का पावर सप्लाई जाता है उसको कनेक्शन करके आपको दिखाता हूँ, ठीक है। क्योंकि अगर पहले थ्री फेज दे देता हूँ तो कंट्रोल वायरिंग थोड़ा समझने में परेशानी होता है, तो इसलिए अभी थ्री फेज में पावर इसका कनेक्शन करके आपको चेक कराता हूँ। तो जैसे कि three phase input output connection कर दिया, एमसीबी ऑन कर दिया हूँ। अब इसको मैं चालू कर देता हूँ तो तीनों बल्ब जल रहा है, रेड येलो ब्लू। येलो का जगह मैं वाइट लगाया हूँ, ठीक है। रेड येलो ब्लू जल रहा है तीनों, और ऑफ भी हो रहा है। इनपुट थ्री फेज दिया हूँ, आउटपुट में रेड को रेड में दिया हूँ, येलो को येलो में दिया हूँ, ब्लू को ब्लू में दिया हूँ। इस तरह से कनेक्शन किया हुआ है। तो जैसे कि कंट्रोल पावर ऑफ कर देता हूँ, इसका इनपुट में पावर आ रहा है कि नहीं चेक कर लेता हूँ। तो जैसे देखिए इसका इनपुट में पावर आ रहा है, आपको शो नहीं हो रहा है, ठीक है। और टेस्टर से शो करा देता हूँ। तो ये जैसे टेस्टर से शो हो रहा है, ठीक है, इसमें इनपुट में पावर आ रहा है, इसका भी इनपुट में पावर आ रहा है, इसमें भी इनपुट। ये कंट्रोल है, ठीक है, कंट्रोल में अभी पावर नहीं आ रहा है। तो इसको मैं फिर ऑन करता हूँ, ठीक है। अब मैं चालू करता हूँ, तीनों बल्ब आपका जल गया, मतलब थ्री फेज आउटपुट जा रहा है। और इसका न्यूट्रल जो है यहाँ से लूप दे दिया हूँ, यहाँ से निकाल के तीनों में लूप कर दिया हूँ। इस तरह से इसका वायरिंग किया हुआ है। तो contactor को होल्ड करने के लिए मैनुअली कैसे वायरिंग किया गया है ड्राइंग द्वारा आपको जानकारी दे दे रहा हूँ। तो ये जैसे सिक्स एम्पियर का एमसी है, टर्मिनल ब्लॉक है आपका, फिर contactor है, ठीक है, पुश बटन है, एनसी है, एनओ है। तो सबसे पहले जब आपका फेज आ रहा है, ये रेड का है, ठीक है, फेज आएगा, ये रेड से आएगा आपका। अगर थ्री पोल वाला रहेगा तो रेड से लूप करके ले आना सिक्स एम्पियर एम सी में। फिर इसका आउटपुट जाएगा आपका एनसी पुश बटन में, ठीक है, एनसी पुश बटन होते हुए उसके बाद एनओ पे जाएगा, एनओ से फिर आउट होके आपका चल जाएगा सीधा contactor का एनओ पे जाएगा। फिर contactor का एनओ से लूप होके contactor का ए वन में कनेक्शन होगा, ठीक है। ये आपका पुश बटन से जितना देर तक दबा के रखिएगा आपका contactor ऑन रहेगा, लेकिन हम लोग को फिर कंटिन्यू ऑन करके रखना है, तो उसके लिए फिर आपका यहाँ से भी दे सकते हैं, एनओ पे एक लूप दे देना है, या एनओ एनओ पे भी लूप करके दे सकते हैं contactor का एनओ में। तो इसको होल्ड करने के लिए जैसे कि मतलब जैसे इसमें contactor ऑन होगा तो ठीक है, यहाँ का जो एनओ है ये एन सी होके आपका पास होके इसमें आएगा पावर, ठीक है। तो यहाँ से जैसे हम contactor को पावर काट देंगे ना तो ऑफ हो जाएगा contactor. तो इस तरह से ये किया हुआ रहता है। अब इसके बाद आते हैं इसका न्यूट्रल पॉइंट कैसे देना है। न्यूट्रल पॉइंट डायरेक्ट आ जाता है आपका टर्मिनल ब्लॉक में लूप करके कनेक्शन किया हुआ है। उसके बाद यहाँ से आपका आउटपुट जो न्यूट्रल जा रहा है वो सीधा contactor का ए टू में कनेक्शन होगा, इस तरह से दिया हुआ। उसके बाद जब थ्री फेज जो आपका इनपुट पावर है तो आर वाई बी कनेक्शन ऊपर तरफ कर दिया है और आउटपुट में जैसे यहाँ पर न्यूट्रल खाली कनेक्शन किया हूँ, क्योंकि अगर आर वाई बी क्या मार्किंग करेंगे तो पूरा यहाँ पर ये ड्राइंग देखने के मतलब थोड़ा गंजन टाइप का हो जाएगा, ठीक है। तो आर से ले जाना है, यहाँ एक केबल दे दिया, वाई से ले जाके येलो में यहाँ पर बल्ब के लिए कनेक्शन कर दिया, फिर ब्लू में ले ब्लू का ले जाके ब्लू में कनेक्शन कर दिया हुआ है। इस तरह से इसका वायरिंग किया गया। तो यदि आप चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और notification ऑन कर लीजिए, क्योंकि मैं building automation का ऑलरेडी बहुत सारा वीडियो बना हुआ है, तो आप उसको चेकआउट कर सकते हैं। आपका आई बटन में बहुत सारा वीडियो है, फिर एंड स्क्रीन में भी शो होगा, ठीक है। तो उस वीडियो को देखिए और वीडियो को पूरा देखिए। अब इसका अगला वीडियो जो आएगा, हम लोग इसका बीएमएस के लिए स्टेटस कैसे निकालेंगे, जैसे on off status, trip status, फिर आपका ऑटो मैनुअल स्टेटस और कमांड भी कैसे निकालेंगे, कैसे निकालेंगे, इसके बारे में अगला वीडियो में बात करेंगे। तो बहुत बहुत जुड़े रहने के लिए धन्यवाद।